बच्चो आज हम पढ़ेंगे रिलेशन बिट्विन HCF एन LCM बच्चो HCF और LCM का जो रिलेशन है उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे ओगे दो प्रोड़क्ट अप LCM एन HCF अप टू गिबन नमबर इस इक्वाल टू प्रोड़क प्रोड़क्ट अप टू नमबर LCM इन्टू HCF देखो फर्मूला है इसको यहाद रहाँ न इसका फर्मूला क्या होगा LCM इन्टू HCF इक्वाल टू प्रोड़क्ट अप टू नमबर तो LCM इक्वाल टू प्रोड़क्ट अप टू नमबर hcf उधर चला जाएगा hcf उधर चला जाएगा तो क्या होगा divide होगा okay lcm into hcf इकल दू product of two number lcm इकल दू क्या होगा hcf उधर जाएगा तो क्या होगा divide होगा product of two number by cf okay hcf इकल दू क्या होगा lcm उधर चला जाएगा उदर चला जाएगा तो क्या होगा product of two number by LCM ओके one number equal to क्या होगा LCM into LCF by second number इसको याद आखना बच्चो LCM into LCF equal to product of two number और LCM equal to product of two number by LCF LCF equal to product of two number by their LCM और one number equal to LCM into LCF by second number ये फर्मुला को याद रखना बच्चो नेक एक्जेम्पुल वान क्या देखो LCF and LCM of two number is four and forty-eight बच्चो LCF of LCM of two number क्या है four and forty-eight है इफ one number is sixteen determine the other number ओके क्या है देखो LCF of LCM of two numbers क्या है four and forty-eight दिया गया है one number is sixteen है तो determine the other number तो कैसे करेंगे देखो LCF of two number is four LCF कितना दिया गया है four दिया गया है LCF of two number is four LCM of two number is forty-eight one number is sixteen ये पच्चो ये कौन सा फर्मुला होगा ये वाला फर्मुला होगा ओके हमको क्या करना है one number दिया गया है तो हमको second number find out करना है तो ये फर्मुला यूज करेंगे one number equal to LCM into LCF by second number ये फर्मुला को हम यूज करेंगे ओके तो अभी इसको हम solve करते हैं देखो बच्चो तो बच्चो दिया दिया गया है LCM of two number कितना है फूटीड है one number होगा है 16 तो हमको क्या find out करना है other number तो बच्चो को अच्छे से लिखना है LCF of two number कितना दिया गया है फूर LCF of two number कितना है 48 और one number है 16 तो हमको क्या निकलना है other number तो बच्चो इसका फर्मुला क्या होगा देखो इसका फर्मुला होगा one number equal to one number equal to क्या होगा LCM into SCF by other number बच्चो इसका दियान से देखो ओके यह है फर्मुला one number equal to LCM into SCF by other number तो अभी one number कितना है one number के जगा में जितना है उतना लिखेंगे one number के जगा में 16 है तो हम 16 लिखेंगे one number 16 दिया गया है तो 16 लिखेंगे LCM कितना है बच्चो 4 है तो LCM की जगा में 4 लिखेंगे into SCF कितना है LCM है 48 तो LCM के जगा में 48 लिखेंगे okay HCF कितना है 4 है तो 4 लिखेंगे okay order number कोज नहीं है order number की जगा में order number ही लिखेंगे okay उसके बाद क्या करेंगे solve करेंगे इसको कैसे करेंगे देखो 48 इंटू 4 कितना होगा 48 इंटू 4 कितना होगा 48 इंटू 4 होगा पटी 160 और 160 192 होगा बच्चो कितना होगा 192 तो बच्चो क्या लिखेंगे 192 by other number तो बच्चो अब है क्या करेंगे देखो 16 है इसका मतलब नीचे 1 है 16 है इसका मतलब क्या है नीचे 1 है तो अभी हम क्या करेंगे देखो अभी क्या होगा इसको इदर लाएंगे इसको इदर लाएंगे चेंज कर देंगे 192 by other number तो बच्चो कर देंगे इसको इदर लाएंगे इस 16 को उदर लेंगे तो अभी क्या करेंगे अभी 16 इदर आएगा तो इदर 1 है 16 by 1 है 16 मतलब उसके नीचे 1 है तो 16 इदर आएगा तो क्या होगा divide होगा इदर other number divide है उदर जाएगा तो multiply होगा 16 इदर आएगा तो क्या होगा divide होगा क्योंकि इधर multiply है तो इधर आएगा तो नीचे होगा और other number नीचे है उधर जाएगा तो उपर रहेगा यह याद रहना बच्चो यह दखो 16 उपर है 16 है इसका मतलब नीचे 1 है तो 16 उपर है तो इधर आएगा तो denominator में रहेगा और इधर denominator में जो है उधर जाएगा तो numerator में रहेगा इधर denominator में other number है उधर जाएगा तो हम numerator की जगा में लिखेंगी और इधर numerator में 60 नहीं इधर आएगा तो नीचे रहेगा अभी 192 को 16 के साथ divide करेंगे 192 को 16 के साथ divide करने से कितना होगा? 12 होगा ओके कितना होगा 12 तो बच्छो देखो हमारा अधर नमबर मिल गया ओके अधर नमबर इकल डू कितना होगा 12 कितना है अधर नमबर है 12 वान नमबर हो हमारा 16 और अधर नमबर है बच्छो 12 है कितना है 12 ओके तो इसको ऐसे करते हैं